Guys, uh, my name is FawadMasood and welcome to the Crypto Academy. आज जो टॉपिक है वो है हमारा ट्रेडिंग के हवाले से। सबसे पहली चीज़ आप ये जहन में रख दें कि ट्रेडिंग में आपके साथ चार चीज़ें होती हैं या फिर ट्रेडिंग आपके साथ चार किस्म के होते हैं। नंबर पहले पेपर ट्रेडिंग है। Paper trading means demo trading. जब आपके साथ कैपिटल नहीं है and you want to learn something, ठीक है, आप रिस्क नहीं लेना चाहते, then go for paper trading. Paper trading is like just training your mind how to tackle with the market. So this is something else from the spot trading. इसके बाद Spot Trading आ जाता है जो कि दूसरे किस्म का है। फिर उसके बाद मार्जिनल और फ्यूचर ट्रेडिंग आ जाता है। अच्छा, मैं आपको आज हम जो डिस्कस करेंगे वो Spot Trading के हवाले से करेंगे, लेकिन मैं कुछ आपको चीज़ें बता दूं। फ्यूचर और मार्जिनल में क्या है कि उसमें यह होता है कि आप किसी भी एक्सचेंज से, मैं binance की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा एक्सचेंज है जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा हाई वॉल्यूम की ट्रेडिंग होती है, तो इस वजह से मैं binance को चेस करता हूँ और binance पे ऊपर के ऊपर मैं इसके अलावा मैं क्यू कॉइन को भी इस्तेमाल करता हूँ। ऐसे कॉइन्स जो binance पे अभी तक नहीं आ चुके, क्योंकि binance सिर्फ टॉप कॉइन्स को ही चूज़ करता है और क्यू कॉइन वगैरह और बाकी जितने भी एक्सचेंजेस होते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि वो टॉप कॉइन्स को लें, वो जो है। अच्छा, इस चीज़ को अब हम अब हम छोड़ते हैं। अच्छा, मार्जिनल और फ्यूचर की जब बात की जाती है तो उसमें ये जहन में रखना चाहिए कि उसमें आप बोरा का प्रोसेस करते हैं, मतलब उसके अंदर आप किसी एक्सचेंज से आप कुछ डॉलर्स या कुछ कैपिटल, कुछ अमाउंट आप ख़रीद लेते हैं कि यार मुझे इतना कर्ज दें, ठीक है, मैं उससे अर्न करके आपको अपना कैपिटल भी वापस कर दूंगा जितनी अमाउंट आपने उनसे ली है, प्लस इंटरेस्ट इंक्लूडेड, मींस कि उसके ऊपर मार्कअप भी है। सबसे इजी, आसान और लेस रिस्की विद नो मतलब हराम का सिस्टम नहीं है, वो है Spot Trading. Spot Trading जब आप अपना पहले वाला ट्रेडिंग ख़त्म कर दे, जिसे कहते हैं पेपर ट्रेडिंग, उसके बाद आप Spot Trading की तरफ आ जाते हैं। अभी आप आते हैं कि Spot Trading पे किस तरह आपने परचेजिंग करनी है। मेरे साथ तो फ़िलहाल डॉलर्स नहीं है, लेकिन आपको मेथड दिखा देता हूँ, इंशाल्लाह आपके लिए बहुत इजी होगा। इससे पहले कि हम टॉपिक पे आ जाएं, इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि मज़ीद उनको बेनिफिट हो और उनको मोटिवेशन मुझे मिले, ताकि मैं मज़ीद इस तरह की वीडियोस बनाता जाऊं और आप लोग को बेनिफिट मिले। यह है, मैंने binance खोल दिया, ठीक है। अब binance के अंदर मैं आ गया हूँ, ठीक है। अब बॉटम पे चले जाए, आपके साथ होम है, मार्केट है, ट्रेड्स है, फ्यूचर है और जो भी है, तो आपके साथ ये बॉटम में है। मार्केट्स का ये मतलब हो गया कि आपने आपकी जितने भी प्रोजेक्ट्स पड़े हुए हैं, देखें BTC, Dogecoin, Polkadot, Near coin, Filecoin, APE, रून इसमें ये मुख्तलिफ़ किस्म के कॉइन्स है, कुछ वेब थ्री के कॉइन्स है, कुछ मेटावर्स के हैं, कुछ एन एफ टीज़ है, कुछ डेफी कॉइन्स है, मुख्तलिफ़ किस्म के कॉइन्स है जो कि मुख्तलिफ़ बेस पे बने हुए हैं। अब हमने क्या करना है, हमने देखिए ऊपर फेवरेट्स के नीचे आप देखें स्पॉट एंड फ्यूचर की बात की जाती है, ये फ्यूचर है, ठीक है। हमने फ्यूचर की बात नहीं करनी, हमने स्पॉट की बात करनी है कि हमने स्पॉट के अंदर किसी भी कॉइन में किस तरह परचेजिंग करनी है, किस तरह हमने उसके अंदर सेल करना है किसी चीज़ को, ठीक है। अच्छा, उसके लिए आपके साथ क्या करना है, उसके लिए सिंपल is that, मैं नीचे होम का बटन है, होम का बटन आप नीचे देखें, पहले मैं ये क्लिक करता हूँ, ठीक है। मैं आता हूँ पीर, अच्छा दरमियान में आप पीयर टू पीयर ट्रेडिंग को देख लें। Peer to peer to peer trading का मतलब ये है कि आपने पहले डॉलर्स को परचेज़ करना है, यहाँ से पीयर टू पीयर से आपने डॉलर्स परचेज़ करना है। 214 की चल रहे हैं, ये करंट रेट है। ऊपर टॉप पे सबसे सस्ता डॉलर होता है और जब नीचे जाते जाओ तो फिर क्या होता है, आ, आपका डॉलर जो है मज़ीद महंगा होता जाता है। मतलब ऐड में प्रायोरिटी उसको मिलती है जिस जो सस्ता डॉलर बेचता है। दूसरी चीज़ आपने मर्चेंट को देखना है, ये येलो टिक है इसके साथ, मर्चेंट से परचेजिंग करनी है। नंबर तीन चीज़, सबसे ज़्यादा ट्रेड्स हुए हैं, वन थाउजेंड तो कम से कम पूरे हुए हैं, सेवन थर्टी नाइन है इसका देख लें, ये नेट्रोली जो भी है ये सेवन थर्टी नाइन ट्रेड इसके पूरे हुए हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट इसकी वो है। तो आप इस तरह करें कि जिसकी ट्रेड ज़्यादा है इसके ठीक है सेवन हंड्रेड कम नहीं है, इसके अलावा नाइन्टी नाइन परसेंट इसका है। This means कि इसका सक्सेस रेट भी ज़्यादा है और इसने ट्रेड्स भी ज़्यादा है कि आप इनसे परचेज़ कर लें, ठीक है। परचेज़ किस तरह, जाके यहाँ पे जाके जितनी भी अमाउंट है, ठीक है, मिसाल के तौर आपने दस हज़ार की परचेजिंग करनी है, लिख लें, ठीक है, दस हज़ार। इसकी जो मिनिमम है वो बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये मर्चेंट है, ये कहता है कि आपने यूनिट टेन हंड्रेड थाउजेंड दो लाख से कम मैंने परचेजिंग नहीं भेजना। मतलब ये कहता है दो लाख और तीन लाख इक्कीस हज़ार के दरमियान आपने परचेजिंग करनी है, तब मैं जाके आपको दे सकता हूँ, वरना इसके अलावा कुछ नहीं दे सकता। दो लाख तक मैं दे सकता हूँ मिनिमम, बीस तीस पचास हज़ार नहीं। अगर आपके साथ अमाउंट कम है तो आप लिमिट को देख के आप परचेज, अब ये कहता है सबसे टॉप पे जो है ये कहता है मैं पचास हज़ार तक भी दे सकता हूँ, तो आप यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड लिखते हैं, ठीक है, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड या फिफ्टी वन थाउजेंड ये रेंज है इसका, ठीक है। जब आपने परचेजिंग कर ली उसके बाद आपके साथ कॉइन्स आ जाते हैं, और आपके साथ आ जाते हैं स्पॉट वॉलेट में, ठीक है, सॉरी फंडिंग वॉलेट में आ जाते हैं। आपके साथ जो कॉइन्स आ जाते हैं तो फंडिंग वॉलेट्स वॉलेट में आ जाते हैं। आपने जब आपको वहाँ से डॉलर्स रिलीज़ कर दिया जाता है, आपको दे दिया जाता है। जब आप पीर टू पीर यहाँ से आप ख़रीद लेते हैं, ठीक है, यहाँ यहाँ से आपने डॉलर्स ख़रीद लिए, ये इनसे आपने ख़रीद लिया, तब जाके आप आपने क्या करना है, होम के बटन को क्लिक करना है, नीचे होम का बटन है, या फिर आपने होम के बाद इधर नीचे जो है मेरे ख्याल में क्या लिखा हुआ है, विंडोज़ जो भी लिखा हुआ है, ये देखिए एंड में, ये देखिए इसको आपने क्लिक करना है, ठीक है, ये बटन है। तब जाके डिपॉजिट विड्रा ट्रांसफ़र, आपने ट्रांसफ़र को क्लिक करना है थर्ड नंबर पे, ठीक है। इसके अलावा जो है आपके साथ जो भी डॉलर्स होते हैं वो आपके साथ फंडिंग में होते हैं, आपने ऊपर वाला फंडिंग करना है, नीचे वाला सपोर्ट करना है, और तब जाके आपने डॉलर्स को सेलेक्ट करना है। चूँकि मेरे साथ अभी है नहीं तो आपने आ, मैं कुछ नहीं कर सकता। अब इसको मैंने मैक्सिमम कर देना है, तब जाके मैंने इस डॉलर को ट्रांसफ़र कर देना है। मेरे साथ है नहीं, फंडिंग में वैसे नॉर्मली आ जाते हैं। आपने क्या करना है, आपने स्पॉट में चेंज कर देना है। स्पॉट में चेंज करके, क्योंकि आपने Spot Trading करनी है, this is known as spot trading. आप इस चीज़ को सीख लें, Spot Trading क्या करना है, Spot Trading. तो Spot Trading करने के लिए आपको फंडिंग ट्रेडिंग से स्पॉट वॉलेट में चेंज करना है, या फंडिंग बैलेंस से आपने स्पॉट वॉलेट में चेंज कर देना है। आपने मैक्सिमम जितने भी डॉलर्स परचेज किए हैं मैक्सिमम को सेलेक्ट कर दें, देखें मैक्सिमम का बटन है, उसके बाद नीचे कंफर्म ट्रांसफ़र कर देना है। इस बात तक आपको समझ आ गई ना? अच्छा, जब आपके साथ स्पॉट वॉलेट में आपके मैं आप इस चीज़ को बार बार आपको कह रहा हूँ कि आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए, क्लियर कर ले अपना जहन। ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र आपने करना है फंडिंग से स्पॉट पे, तो मतलब ये है फ्रॉम फंडिंग, वहाँ से आप पीर टू पीर से आपका पैसा आया हुआ है, उससे जो पैसा आया हुआ वो फंडिंग में पड़ा हुआ है, तो फ्रॉम फंडिंग और नीचे आपने स्पॉट करना है, नीचे जो करेंसी भी हो, नॉर्मली हमारे साथ यूएसडीटी होता है, आपने इसको भी चेंज करना है। तो आपके साथ ये चीज़ें होनी चाहिए। फिर मैक्सिमम को सेलेक्ट कर ले आप, मिसाल के तौर पर फिफ्टी डॉलर्स है, मैक्सिमम सेलेक्ट कर ले तो नीचे फिफ्टी लिख दिया जाता है। फिर आपने कंफर्म कर देना है। जब कंफर्म कर लो तो आपके साथ डॉलर्स यहाँ पे शो हो जाएंगे। ये देखिए, ये Spot Trading है, ये मेरे साथ कुछ परचेजिंग है, तो थीटा है, गैलेक्सी है, फाइल कॉइन है, इसके ऊपर आपके साथ डॉलर्स मेंशन कर दिए जाते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये डॉलर्स अब आपके लिए अवेलेबल है Spot Trading के लिए। किस चीज़ के लिए? Spot Trading के लिए। देखिए ऊपर देखिए ओवरव्यू स्पॉट, दूसरे नंबर पे स्पॉट। इसका मतलब ये है कि ये आपका स्पॉट पोर्टफोलियो है। क्या चीज़ है? Spot portfolio. अब क्या करना है, अब आपने कुछ परचेजिंग करनी है, तो परचेजिंग करने के लिए आपने नीचे होम के नीचे मार्केट्स है, दूसरे नंबर पे मार्केट्स को क्लिक करना है। मार्केट के अंदर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो भी प्रोजेक्ट आपको पसंद है आपने उसको परचेज़ करना है। मैं दूसरे नंबर पे मार्केट पे जाता हूँ, होम है, होम के बाद क्या है, मार्केट। मैं मार्केट पे जाता हूँ। अब मार्केट के ऊपर आपके साथ सर्च का बटन है, ऊपर देखिए सबसे टॉप पे सर्च है, ये देखिए ये सर्च है, ये देखिए ये सर्च है। आपको कोई कहे कि मैंने किसी किसी मैंने आ, किस किसी कॉइन में आ, वो करना है, क्या करना है, इन्वेस्ट करना है, तो मैं कहता हूँ कि binance पे करना है, बी एन बी binance का जो कॉइन है बी एन बी उसमें करना है, मैं बी एन बी लिख दूँगा, ठीक है। अब चूँकि आपके साथ यू एस डी टी है तो आपके साथ देखें B N B slash U S D T, B N B slash B U S D, मतलब अगर आपके साथ यू एस डी टी है, ठीक है, तो आपने इसको सेलेक्ट करके बी एन बी परचेज़ करना है। आप अगर आपके साथ बी यू एस डी है तो बी यू एस डी भी एक स्टेबल कॉइन है, binance का अपना है, ठीक है, उसको आप छोड़ दें, हम जिस चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं वो अभी पढ़ें। बी एन बी और यू एस डी टी को सेलेक्ट करना है। चूँकि आपने U S D T purchase किया हुआ है तो आपने binance के साथ जो पेयर में है वो U S D T select करना है, इसको क्लिक कर लें, ठीक है। अब रेट क्या चल रहा है, तीन सौ बाईस इशारिया छः चल रहा है, ठीक है। अब आपने इस रेट के ऊपर भी परचेस करना है या इससे सस्ता परचेस करना है, तो मैं अभी आपको तरीका दे दिखा देता हूँ या बता देता हूँ। नीचे देखिए बाय का ऑप्शन है और फिर सेल का ऑप्शन है, तो बाय आपने कर देना है, ठीक है। अब कहता है कि ल, ल, आपको कहता है कि आपने बाइंग करनी है आ, तो इसका रेट है तीन सौ बाईस इशारिया छः, ठीक है। अभी आपने क्या करना है, मिसाल के तौर पर आपके साथ पचास डॉलर है, ठीक है, तो आपको कहते हैं कि पचास डॉलर ये, ये थोड़ा कम हो जाता है। इसकी असल वजह यह है कि एक मिनट सब्र रख, अच्छा थोड़ा बहुत इनकी फ़ीस वगैरह भी होती है ना, अच्छा छोड़ दे इस चीज़ को। आपने 50 मेंशन कर देना है और लिमिट आपने बताना है कि अगर मार्केट, चलो ठीक है, अगर मार्केट तीन इशारे तीन सौ बाईस इशारिया छः पर है और, और मेरे साथ इतने डॉलर्स हैं तो मुझे इतने दरमियान में देखिए कॉइन्स की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट वन फाइव फोर, इतने इतना you binance का कॉइन मुझे मिलेगा, ठीक है। लिमिट मैंने लगाया हुआ है, तो आपने बाय करना है। मेरे साथ अभी है नहीं तो मुझे कहते हैं इनसफिशिएंट बैलेंस, ठीक है, जिसके साथ बैलेंस हो। अच्छा ठीक है, एक दूसरी चीज़ मैं आपको दिखा दूँ, मार्केट, मार्केट का ये मतलब है कि जो भी मार्केट की वैल्यू है, ठीक है, मिसाल के तौर पर मार्केट की वैल्यू है थ्री ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, आप लिख लो फाइव हंड्रेड, ठीक है, फाइव हंड्रेड, तो ये मार्केट के हिसाब से आपको पाँच सौ डॉलर के ऊपर आपको कॉइन्स दे देंगे, लेकिन मेरे साथ है नहीं मार्केट। और अगर मैं लिमिट की बात करूं तो लिमिट का ये मतलब ये है कि मिसाल के तौर पर मैंने तीन सौ बाईस इशारिया सात पे नहीं ख़रीदना, मैंने तीन सौ बीस पे ख़रीदना है, तो आप इस तरह कर लें, तीन सौ बीस लिखते हैं, ठीक है, और जितने भी कॉइन्स हैं, पचास कॉइन्स हैं, तो आप उसको मेंशन कर दें और तीन सौ बीस और बाय कर दें, तो आपके साथ इधर एक ऑर्डर खुल जाएगा, नीचे ऑर्डर खुल जाएगा कि आपने एक ऑर्डर लगाया हुआ है पचास डॉलर का, और वो ये कह रहा है कि अगर ये कॉइन तीन सौ बीस तक गिर जाए तो मेरे लिए ऑटोमेटिक परचेजिंग कर लो, तो वो यहाँ से एग्जीक्यूट हो जाएगा, नीचे आपके साथ ऑर्डर लग जाएगा। मैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ को और भी प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरे साथ अभी डॉलर्स हैं नहीं, तो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह ये एग्जीक्यूट हो रहा है, इस किस तरह नहीं हो रहा। अच्छा, इसके अलावा अगर आपने फिर मैं इन चीज़ों को मज़ीद बता दे दूंगा कि स्टॉप लिमिट क्या है, ट्रेलिंग स्टॉप क्या है, ओ सी ओ सी ओ क्या है। आप बस इन दो चीज़ों को फ़िलहाल सीख लें। अगर आप मार्केट के हिसाब से, आप मार्केट के हिसाब से लें, अगर आपने अभी ख़रीदना है मार्केट के हिसाब से लें, जो भी लेना है 500 लगा दें और बाय कर ले, बात ही ख़त्म, बस और ना सीखें, बस ये सीखें। देखें आप मिसाल के तौर पर जाते हैं बी एन बी के ऊपर, ठीक है, बाय कर लो नीचे, ठीक है, और कितने आपके साथ डॉलर्स आपने ख़रीदे हैं पीर टू पीर से Spot Trading के लिए, ठीक है, फंडिंग से आपने स्पॉट में चेंज किए, 500 लगाओ, बाय कर लो, बस। जो भी कीमत है मार्केट की, अभी मार्केट की जो भी कीमत उसके हिसाब से ये परचेज़ हो जाएगा, जो भी कीमत है, ठीक है। 500 अगर आपके साथ 200 डॉलर है तो 200 ख़रीद लो, अगर आपके साथ 300 है, लेकिन आपने ऊपर मार्केट सेलेक्ट करना है। देखें मार्केट, मार्केट नीचे देखें दूसरे नंबर पे मार्केट, इसको सेलेक्ट करना है। और अगर आप मार्केट को नहीं सेलेक्ट करते, लिमिट को सेलेक्ट करते हैं, तो उसमें ये मसला होता है कि कभी-कभी आपने जिस लिमिट पे ख़रीदा होता है मार्केट थोड़ी सी ऊपर चली जाती है उससे, फिर वो जो है वो यहाँ पे एक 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 ऑर्डर खुल जाता है। वो ये शो करता है कि जब तक मार्केट उस हिसाब तक ना पहुँचे, नीचे ना जाए जिस हिसाब से आपने लिमिट लगाया हुआ है। मिसाल के तौर पर आपने लिमिट लगाया है तीन तीन सौ बाईस इशारिया दो पे पाँच सौ डॉलर्स लगाए हुए हैं, ठीक है, तो, तो आपका यहाँ पे एक नीचे ऑर्डर खुल जाएगा। जब तक ये भी तीन सौ बाईस इशारिया छः है, जब तक ये तीन सौ बाईस इशारिया दो तक नहीं पहुंचता या तब तक आपका ये ऑर्डर नहीं खुलेगा। जब और अगर ये ऊपर चला गया फिर तो आपकी किस्मत ही ख़राब है, फिर तो आपका काम ख़राब हो गया। लेकिन अगर ये मार्केट तीन सौ बाईस इशारिया दो तक पहुंच गई, ऑटोमेटिकली आपके पाँच सौ डॉलर के हिसाब से आपकी परचेजिंग हो जाएगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने एक्सप्लेनेशन दी है, लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकली डॉलर्स के ऊपर आपको परचेजिंग सेलिंग करूँगा इंशाल्लाह। और मज़ीद वीडियोस आएंगी मेरी और बहुत हेल्पफुल रहेगी, हेल्पफुल रहेगी आप लोग के। लेकिन मज़ीद इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ, अपने सर्कल पे, अपने कोलीग्स व्हाटएवर जितने भी हैं आप उनके साथ शेयर करना, ताकि मज़ीद मैं मेहनत करूँ इस चीज़ के ऊपर और आप लोग को मैक्सिमम बेनिफिट हो Spot Trading के हवाले से, फ्यूचर ट्रेडिंग के हवाले जितनी भी है। मैं इंशाल्लाह इस एक्सचेंज के अलावा फिर क्यू कॉइन के ऊपर भी, भी आऊँगा और भी जितनी चीज़ें हैं मैं उनको एक्सप्लेन करता जाऊँगा। जो भी आ, जो भी क्वेश्चन है आपके जहन में आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।